कथा साहित्य में आपका स्वागत है। आइए आज सुनिए शरतचन्द्र चट्टोपाध्याय जी की लिखी कहानी, राजू का साहस। कविवर नरेंद्र देव के यहाँ एक रोज शरत बाबू बैठे हुए चाय पी रहे थे। बात चल रही थी श्रीकांत के एक चरित्र नायक इंद्रनाथ के बारे में। saratchandra ने कहा, इंद्रनाथ बनाम राजू कितना हिम्मत वाला था, यह समझना मेरे लिए कठिन है। खुद तुम भी उसे अच्छी तरह नहीं समझ पाओगे। जहां हम भय से पीपल के पत्ते की तरह कांप उठते थे, वहां वो कूदकर सबसे आगे आ जाता था। भय क्या होता है जैसे वो जानता ही नहीं था। मेरी बाल्यावस्था की एक कहानी लगे हाथ सुनो। उन दिनों मैं स्कूल में पढ़ता था। राजू स्कूल छोड़ देने के पश्चात जनसेवा में लगा रहता था। कब किस पर कौन सी विपत्ति आई, उससे उसे मुक्त करना, किसी बीमार की सेवा टहल, कौन कहाँ पर गया, उसकी दाह क्रिया आदि काम वो दिन रात किया करता था। मैं राजू का दाहिना हाथ था। जरूरत पड़ने पर राजू मुझे बुला लेता। दाह क्रिया वाला कार्य अकेले न कर सकने के कारण उसे मेरी आवश्यकता जरूर पड़ती थी। एक दिन डिठवन एकादशी के दिन हमारे मामा के यहाँ नाटक हो रहा था। कलकत्ता से पार्टी आई थी। गांव के सभी लोग आए हुए थे। मैं एक कोने में बैठा हुआ तन्मय होकर नाटक देख रहा था। ठीक इसी वक्त ना जाने कहाँ से राजू आया और बोला, यहाँ आओ सुनो। मैं बाहर चला आया था। राजू ने कहा, उस टोले में तारापद का लड़का हैजे की बीमारी से तत्काल मर गया है। छोटा सा बच्चा है, केवल तीन साल का। काफी कोशिश की पर बच नहीं सका। एक ही लड़का था, हैजे में चल बसा। अब तारापद तथा उसकी पत्नी दोनों लाश को लेकर आकाश सिर पर उठा रहे हैं। मेरी समझ में इस छूत की बीमारी की लाश उनके पास रहने देना ठीक नहीं। सोच रहा हूं इसी समय शमशान में चलूं। गांव के सभी लोग तो नाटक देख रहे हैं, कोई दिखाई भी नहीं दे रहा है। चल तू जरा मेरे साथ चल। बिना किसी तरह का प्रतिवाद किए मैं चुपचाप उसके साथ चल पड़ा। वहीं तक नाटक देखना किस्मत में लिखा था। तारापद और उसकी पत्नी को दिलासा देकर किसी प्रकार से बच्चे की लाश हम लोगों ने छीन ली। उसके पश्चात हम गांव से शमशान की ओर चल पड़े।
उस समय रात का एक बज रहा था। मार्ग में मैंने कहा, एक लालटेन ले लेते तो अच्छा होता। राजू ने कहा, अच्छा तो होता, मगर इस वक्त मिलेगी कहाँ? घर में कौन बैठा है? मेरे पास दिया सलाई है, आवश्यकता पड़ने पर इसी से काम लिया जाएगा। प्रत्युत्तर में मैंने कुछ नहीं कहा। मृत बच्चे को अपनी गोद में लिए राजू आगे आगे बढ़ रहा था। उसके पीछे पीछे मैं था। गंगा के तट पर शमशान है। जितना विराट है उतना ही विभीषिकामय भी। लोग यहाँ दिन में भी आने में डरते हैं। आसपास काफी दूर तक भी कोई गांव अथवा झोपड़ी नहीं है। नाम के लिए दो चार खजूर और कटहल के वृक्ष हैं, अन्यथा जितनी दूर तक निगाह घुमाइए सिर्फ बालुकामय भूमि दिखाई देती है। शमशान के बीच भाग में एक फूस की झोंपड़ी थी। शमशान यात्री इसी झोंपड़ी में धूप और बरसात के समय आराम करते थे। एक तरफ जहां पर झोंपड़ी लोगों के लिए बनाई गई थी, वहीं दूसरी तरफ लोग शमशान स्थित झोंपड़ी में भूतों का अड्डा है कहते हैं। रात की बात छोड़िए, दिन के समय भी कोई उस झोंपड़ी के भीतर अकेले जाने का साहस नहीं करता था। राजू इन सब बातों पर ध्यान ही नहीं देता था। वो सीधे उस झोंपड़ी के भीतर घुस गया। यद्यपि मैं भी उसके पीछे पीछे उस झोंपड़ी में आया, मगर स्वाभाविक रूप में नहीं। मुझे एहसास हो रहा था जैसे कोई मेरे हाथ पैर कसकर पकड़े हुए है। साथ में राजू था, इसलिए मेरी कुछ हिम्मत सी बंधी थी। धरती पर लाश रखते हुए राजू ने कहा, काफी देर से मैंने बीड़ी नहीं पी है, चल पहले एक एक बीड़ी पी ली जाए, इसके पश्चात अपना काम करेंगे। क्यों, ठीक है ना? राजू के प्रश्न का उत्तर मैं देने ही जा रहा था कि उस अंधकारमय झोंपड़ी के भीतर स्पष्ट रूप से यह आवाज़ सुनाई दी, क्या एक बीड़ी आप मुझे भी दे सकते हैं? उस वक्त मेरी हालत कैसी हो गई, इसकी कल्पना तुम कर सकते हो। सिर के बाल टेकुए की प्रकार खड़े हो गए। मारे डर के सारा बदन पसीने से तर हो गया। मगर राजू ने ठंडे स्वर में पूछा, तुम हो कौन? जवाब आया, मैं हूं। मैं कौन? कहते हुए राजू ने दिया सलाई जलाई। उस प्रकाश में हमने देखा, हमारे पास ही एक मैले बिस्तर पर मनुष्य की तरह की कोई आकृति लेटी हुई है। सिर से पैर तक सारा शरीर कपड़ों में ढका हुआ है। राजू ने अच्छी प्रकार देखने के बाद कहा, अरे ये तो एक और मुर्दा पड़ा है, पता नहीं कौन ले आया है, शायद लकड़ी की खोज में गए हैं। तभी फिर आवाज आई, नहीं पुत्र, मैं मुर्दा नहीं हूं, इस बार ज़्यादा डर के कारण मैं राजू से लिपट गया। मेरी जबान तालू से चिपक गई, भय से दांती लग गई। किंतु राजू, वाह रे राजू, धन्य है तू। उसने पुनः निर्भय भाव से पूछा, फिर तुम कौन हो? सलाई की पहली तीली बुझ गई थी। राजू ने दूसरी चलाई। इस दफा गौर करने पर यह आवाज उन गंदे वस्त्रों के भीतर से आई। मैं गंगा यात्री हूं बेटा। राजू ने मुझे हिम्मत बंधाते हुए कहा, डरने की जरूरत नहीं है रे, ये मुर्दा नहीं। गंगा यात्री वह लोग जो मरणासन हो जाते हैं, उनका आखिरी समय निकट जानकर लोग उन्हें जीवित हालत में ही शमशान में ले जाते हैं ताकि उन्हें सद्गति प्राप्त हो। हैं। इसके पश्चात राजू ने एक बीड़ी जलाकर उसके मुंह में ठूंस दी। बीड़ी का एक कश लेते हुए बूढ़े ने परम तृप्ति के साथ कहा, ओह जान बची, कई दिन हुए आया हूं, मांगने पर भी मुझे कोई बीड़ी भी नहीं पिलाता, सबके सब कमीने हैं। अब राजू ने बूढ़े से सवाल करने शुरू किए, कितने दिन हुए यहाँ आए, तुम्हारे साथ कितने व्यक्ति हैं, वे लोग कहाँ गए? बूढ़े ने कहा, मुझे तीन रोज हुए, मौत नहीं आ रही है। मेरे दो नाती और एक पड़ोसी मुझे यहाँ ले आए हैं, वे लोग भी मेरे साथ यहाँ थे। आज ना जाने कहाँ पास ही कलकत्ते से कोई नाटक कंपनी आई हुई है, वहीं वे लोग नाटक देखने के लिए चले गए हैं। मैं जल्दी मर नहीं रहा हूँ, यह देखकर सभी मुझ पर बुरी तरह नाराज हैं। कहते हैं, सोचा था बहुत जल्दी चल बसेगा, मगर यहाँ तो गंगा किनारे की हवा खाकर चंगा हुआ जा रहा है, मरने का नाम ही नहीं ले रहा है। पता नहीं मेरी किस्मत में क्या लिखा है, ना जाने क्या होगा। एक दफा गंगा यात्री बन जाने पर सुना है घर वापस नहीं जाना चाहिए। राजू ने कहा, कौन कहता है कि घर वापस नहीं जाना चाहिए? तुम्हें देखने से यह मालूम नहीं होता कि आप मरने वाले हैं। अभी तो आप बड़े स्वस्थ हैं। आपका मकान कहाँ है? चलिए घर लौट चलिए, हम लोग आपको ले जाएंगे। नहीं तो घर वापस नहीं जाना चाहिए कहकर जो व्यक्ति आपको यहाँ ले आए हैं, शायद वे ही आपका गला दबा देंगे। बूढ़े ने कहा, तुम ठीक कह रहे हो बेटा, कई दिन से यही बात कहकर वे लोग मुझे भयभीत कर रहे हैं, पता नहीं कब गला दबा दें।
राजू ने कहा, खैर कोई बात नहीं, हम लोग अपना काम निपटा लें, इसके बाद अपने साथ ले चलेंगे। आज की रात आप मेरे यहाँ रहिएगा, फिर कल सुबह आपको छोड़ आएंगे। तारापद के मृत लड़के को हमने धरती में दफना दिया। इसके बाद राजू गंगा में गोता लगाकर वापस आया और मुझसे कहा, तू यह सभी कपड़ा बिछौना उठा ले। जाते समय जैसे गया था, आते समय भी उसी प्रकार आया। राजू वृद्ध को पीठ पर लादे चल रहा था और उसके पीछे पीछे मैं कथरी चद्दर लादे हुए चल रहा था। मामा के घर के निकट आने पर देखा, नाटक अभी खत्म नहीं हुआ है। अभी आप saratchandra चट्टोपाध्याय जी की लिखी कहानी राजू का साहस सुन रहे थे। इसी प्रकार की साहित्यिक कहानियां सुनने के लिए कथा साहित्य से जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।